दोस्तों आज हमारी है exercise 7.6 question number 8। Asha and Samuel have the book shelf of same size partly filled with the books. Asha shelf is five upon six full and Samuel shelf is two upon five full. Whose book shelf is more full by what fraction? क्या कह रहा है, आशा एंड सैमुअल का सेम सेल्फ है, ठीक है, लेकिन आशा कितना भरा हुआ है, फाइव अपॉन सिक्स भरा हुआ है, एंड सैमुअल का कितना भरा हुआ है, टू अपॉन फाइव भरा हुआ है। तो who book shelf is more, तो किसका ज्यादा भरा हुआ है, एंड बाय what fraction, और कितना फ्रैक्शन। तो हम देखेंगे आशा, आशा कितना है, फ्रैक्शन कितना है, फाइव अपॉन सिक्स है, और सैमुअल का, सैमुअल का हमारा है, सैमुअल का हमारा है टू अपॉन फाइव। अब हमें पता करना है कि किसका ज़्यादा है, तो ये यहाँ फाइव अपॉन सिक्स है, यहाँ टू अपॉन फाइव है, हमारे डिनोमिनेटर डिफरेंट है। तो सबसे पहले हमें इनके डिनोमिनेटर सेम करने पड़ेंगे। सेम करने के लिए एलसीएम सिक्स एंड फाइव का एलसीएम ले लेंगे, टू टू थ्री जा सिक्स, ये फाइव ऐसे रहेगा, थ्री वन जा थ्री, फाइव ऐसे रहेगा, और फाइव वन जा फाइव। अब हमारा एलसीएम आएगा टू थ्री जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी। तो हमारा एलसीएम जब थर्टी आ गया, ठीक है, इसका भी थर्टी, हमारा डिनोमिनेटर सेम हो गए दोनों के, इसका भी इसका भी, इसलिए हम एलसीएम लेते हैं क्योंकि हमें डिनोमिनेटर क्या करने होते हैं, सेम करने होते हैं। अब सिक्स का हमें फाइव को जब हमने सिक्स, अब हमें देखना है कि सिक्स का कितने टाइम गया होगा थर्टी में, तो सिक्स का डिवाइड कर लो सीधे सीधे, सिक्स का हम क्या कर लेते हैं डिवाइड, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो कितने टाइम गया फाइव टाइम, तो हमने लिखा यहाँ फाइव, ठीक है, और इस फाइव को इससे क्या कर देते इंटू कर देते, ठीक है। देखो सिक्स का, इस सिक्स का हमने डिनोमिनेटर क्या किया, डिवाइड किया इंटू ये फाइव, तो कितना है ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी आया, ठीक है। ऐसे यहाँ होगा, इस फाइव का डिनोमिनेटर के एलसीएम को क्या करना है, डिवाइड करना, तो फाइव सिक्स जा थर्टी, और न्यूमिनेटर को क्या करना है इसके साथ इंटू कर देते हैं, ठीक है, और सिक्स टू जा कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो अब देखो एक हमारा आया twenty five upon thirty and Asha का कितना है ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी और सैमुअल कितना है ट्वेल्व अपॉन थर्टी। जब हमारे डिनोमिनेटर सेम हो जाते हैं तो हमें न्यूमिनेटर देखना कौन सा ग्रेटर है, तो हम कह सकते हैं twenty five upon thirty greater than twelve upon thirty, okay, क्योंकि जब डिनोमिनेटर सेम हो जाते हैं तो न्यूमिनेटर देखना होता कौन सा ग्रेटर है। It means हम कह सकते हैं Asha shelf is greater than Samuel, मतलब फुल है, ग्रेटर मीन ज़्यादा फुल है किसका, सैमुअल से, ओके। अब ये कह रहा बाय what fraction, कितने फ्रैक्शन से, तो हम क्या कर देंगे माइनस, तो what fraction twenty five upon thirty और ट्वेल्व अपॉन थर्टी। आप इसको सीधे सीधे माइनस कर दो, ठीक है। What fraction, तब फ्रैक्शन देन, तो फाइव में से टू गया, फाइव में टू गया थ्री और टू में से वन गया वन, ओके, और ये थर्टी तो ऐसे रहेगी। तो what fraction thirteen upon thirty more, more than symbol, ठीक है। कितना फ्रैक्शन ज़्यादा है, थर्टीन अपॉन थर्टी, ओके। तो इस ढंग से हम क्वेश्चन को कर सकते हैं, ओके, थैंक यू।